नमस्कार मित्रो मैं हूँ Dr. Harini Vaz मेरे चैनल का नाम है संस्कृत साहित एवं संस्कृति बैसे तो ये संस्कृत की सेवा के लिए है और संस्कृत से सम्मंदित बहुत सारी प्लेलिस्ट इसमें है अगर आपको इंट्रेस्ट आये आपको अच्छा लगे तो आप उनको देख सकते हैं लेकिन इस समय ये वीडियो मेंने election के परपच से जो लोग election के काम में जुट्रे हुए हैं उनके लिए बनाया है इस वीडियो में हमें चर्चा करेंगे जो sector officer है जिनको journal officer कहा जाता है उनके कामों के बारे में देखिए अगर आप इस वीडियो को ध्यान से सुन लेंगे तो आपका सारा काम और चुनाव की सारी प्रक्रिया बड़ी ही आसान हो जाएगी सबसे पहला काम sector officer के लिए क्या है कि जो भी presiding officer को करना है वो सारी कामगीरी उनको आनी चाहिए जैसे की मोक पोल कैसे किया जाएगा मसीन कैसे सील किये जाएगे मसीनों को कैसे चेक किया जाएगा और अगर कोई error है तो उसको आप कैसे अपने संभव प्रयास से दूर कर सकते हैं तो शुरुआ से चर्चा करते हैं step by step सबसे पहला काम जो भी sector officer है उसको मतदान से एक दिन पहले जब उसकी team में आई नी तो अपनी सारी team के जो भी members है उसमें presiding officer का अकेले का number लेने से काम नहीं चलेगा आप presiding officer का number ले लिजिए और बाकी कम से कम उस team के दो और लोगों के number आपके पास होने चाहिए सबके नंबरों बहुत अच्छी बात है लेकर आगर आप नहीं ले पाते हैं तो कम से कम प्रिशाइडिंग और उस टीम के दो और लोगों के नंबर आप अवस्ट्री ही ले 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 इससे पूरे दिन के दूसरे दिन के कारे में जैसे कि आपको हर दो करना चाहते हैं तो आप अपने पांच का एक ग्रूप भी बना सकते हैं जो बात में दो दिन बाद डिजोल भी कर सकते हैं लेकिन अगर यह संभव नहीं है आपको लगता है कि यह तो क्या सिरदर्दी वाला काम है तो आपके पास नंबर होने चाहिए और उन नंबर पो अब जैसे आपकी टीम है तैयार हो गए सब टीम है अपना सामन लेने जाएंगी लेकिन जब वो सामन लेने जाए तो उनको आप अपनी सिरदर्दी से बचने के लिए एक बात बड़ा क्लिया समझा दीजिए कि भाई जो आपको मसीने दी जा रहे है तीन चीज बीउ, सीउ, बीवीपेट अब बीउ तो अगर ज्यादा संख्या है तो ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन जो भी मसीने आपको एक, दो, तीन यानि बैलेट यूनिट, कंट्रोल यूनिट और बीवीपेट दिया जा रहा है उन तीनों मसीनों पर आपके ही मत्दान कैंदर का नंबर है, इस चीज को बराबर चेक कर लीजिए और उस पर सिका वगेरे लगा है, इस चीज को कंफरम कर लीजिए, ये चीज कंफरम हो गए तो फिर बहुत सारी समस्या है कि बाद में दोड़ धाम करने पड़े वो नहीं रहेंगी और वो चेक करने के लिए उसके जो एड्रिस टेक लगा होता उसके उपर आपके मद्दान के अंदर का नंबर होगा जब आप वो चेक करेंगे सबसे महत्वपून है यानि जो मसीन है उनका बराबर उनकी नंबरिंग वोई है जो मत्दान के अंदर आपका है उसको चेक कर लेना है इसके बाद अगर सब लोग एकत्रित हो गए है तो कोशिस कीजिए अगर जल्दी हो जाए आपकी तैयारी तो आप सबको बिठा करके एक मीटिंग छोटी सी ले लिजिए और उस मीटिंग में उनको सारी सुचनाई दे दीजिए उन सुचनाओं में जो सुचनाई आपने ट्रेनिंग के दर्मियान सुनी होंगे वो ही सुचनाई देनी है लेकिन आप लिख लिजिए अगर आपको ज़रुवत है तो कि आपको पांच सुचनाई उनको देनी है सबसे माथ दूपन पांच सुचनाई देनी है एक सुचना यह है कि वो अपने केंदर पे आपके साथ या जो वाहन गवर्मेंट ने ते किया है उसी बाहन में बैठके जाए अपने वाहन का उप्योब ना करें क्योंकि ऐसी स्थिती में कुछ भी गड़बर होता है तो सारी जवाबदारी सेक्टर ओफिसर के सिर्पे आजाती है रूट सुपरवाइजर के सिर्पे आजाती तो अब किसी को भी अगर उसको अपने वाहन से जाना है तो खुद बले जाए लेकिन साधन सामगरी जो है वो अपने परसनल वाहन में रखके ना ले जाए सबसे पहली सूचना देनी ये बड़ी ज़रूरी है क्योंकि आजकर क्या है कि सभी के पास अपने खुद के भाहन होते हैं और वो भी two wheeler के जिए के लोगा four wheeler सब के पास आजए हैं ऐसे में सबको ऐसा लगता है कि मैं अपने भाहन में रखके जल्दी पहुंच सकता हूं और दूसरे दिन जल्दी मैं summit कर सकता हूं लेकिन इस तरह की छूट आपको नहीं देने चाहिए और उनको समझाना चाहिए कि ऐसा आपको नहीं करना चाहिए नहीं तो ये बहुत ही गलत का है दूसरी बात आपनको बताएं कि जब वो अपने केंडर पे पहुँच गए तो एक बार सारी मसीन के कनेक्शन करके और उनको प्रॉपरली चेक कर लें सब कुछ वीवी पैट बराबर काम कर रहा है श्रीव वीव बराबर काम कर रहा है कोई एर वनी नहीं सब कुछ एक बार अ जो सीथा खड़ा होता है और बेना किया जाता है इन चीजों का ओन ओफ का ख्यार लखें एक जगे से पीवी पैट हिला के दूसरी जगे पहुचाना है तो उसको जरूर से ओफ करें ये उनको खास बताईए दो सुचना होई पहली सुचना क्या थी कि उनको अपने वाहन का उप ये करना है और दूसरी सुचना ये कि कैंदर पे जाकरके अपने कैंदर पे जाकरके वो सारे मसीनों का अच्छी तरीके से चेक कर ले। तेसरी सुचना आपको मोगपोल के संदर्म उनको देनी है कि सुभे देखे इस वार सात वजे से मद्दान रखा है इसका मतलब है कि छे वजे मोगपोल उनको सुरू करना पड़ेगा अगर आप भाकिशाली हैं तो आपके हाँ एक ही भी यूज हो यानि 15 से ज़ाधा कंडिड़ेट ना ओла ह। ऐसी आपको सुभेछा कंडिड़ेट है लेकिन अगर किसी भी कंडिशन में इस से ज़ाधा कंडिड़ेट हो गए मैं तो यह कहे रहो 3-5,7 होने चाए मेंज़ी हैं अगर इस से ज़ाधा हो गए तो भी समस्या है क्योंकि प्रतिक कंडिडिट को 3-3 मत दे के देखने है यानि 15 नोटा है तो नोटा को भी 3 मत देने है तो वो सारी चीजें जब आप मोगपोल की सारी प्रक्रिया उसको समझा देंगे अगर ऐसे आपको ध्यान नहीं है कि मोगपोल में क्या क्या करना है तो मेरा वीडियो है मोगपोल से समंदे बहुत चला है आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर करके देख सकते हैं गुजराती में भी है और हिंदी में भी है दोनों भाजा में दिया हुआ है तो उस प्रकार से मोगपोल की पूरी प्रक्रिया उनको समझा दीजिए इस बाहर मोगपोल कीए बिना आप बच नहीं सकते हैं क्योंकि वीवी पैट में से वो स्लिप निकलेंगी और उन स्लिप को आपको काले कवर में बैग करके रखना है तो मोगपोल होना है होना है और होना है और इसके लिए 6 बज़े अगर आपको मोग पूल करना है तो उससे पहले आपको सारे मसीन के कनेक्शन कर लेने है कनेक्शन इस वार बड़े इजी है क्योंकि खाली जो वियू का स्विच है ब्लेक और वाइट वाला वो वीवी पैट में लग जाता है वो सिधा आपके कन्ट्रोल इनिट में लग जाता है ज्यादा लंबे कनेक्शन नहीं है ब्लेक्शन निकल गया और सारी सिर्दर्विया निकल गई है इसलिए बड़ा ही आसान काम हो गया है तो मोग पूल अच्छी तरीकी से उनको समझा दीजिए और 6 बजे उनको अपनी मसीन कनेक्ट करके रेडी हो जाना है अब 6 बजे रेडी होना है इसका मतलब यह है कि अपने नित्य कर्मों से निवर्ट हो करके यानि कि 5 बजे उठें या जो भी उठें पर 6 बजे उनको तयार हो जाना है खास करके जो आपके polling officer, महिला polling officer होंगे जो संभवता सामको आपसे ये कहेंगी कि हम अपने घर जा रहे हैं तो उनसे आपको ये कहना पड़ेगा कि आप दुनिया की किसी भी कौने में हो लेकिन सुबह पौने 6 बजे या साड़े 5 बजे आपको यहां पर पहुँच जाना है पौने 6 बजे से लेट अगर आप reporting करेंगे तो आपकी reporting हम अपने AO से करेंगे या आप उनसे clear कह दीजिए मूख पौल की प्रक्रिया के बाद तीसरी बाद जो आपको अपने team को बतानी है वो sealing की प्रक्रिया है sealing की प्रक्रिया उनको proper आने चाहिए कि green paper seal कैसे लगाना है उसके पीछे agent की signature करवानी है उसके उपर उनका सिख्खा लगाना है यह सारी चीज़ है अगर किसी को नहीं मालूम पढ़ रहा है तो आप simple कोई एक paper ले लीजिए और उसको एक side marker से किसी चीज़ से पैंसे निसान मार दीजिए और जो side निसान मारा है वो मान लीजिए कि यह क्या है green color है और इस तरीके से उस paper को डड़वा के एक पुरा seal करवा के उनको बता के दिखा दीजिए कि ऐसे seal होगा इस तरीके से आपका जो round seal उपर से ABCD step seal मारना हो कैसे मारा जाएगा हर एक सी यह काम अगर आप एक दिन पहले उसके अंदर पे जाके करवा करवा के देख लेंगे तो आप यकीन मान लीजिए कि दूसरे दिन आपको परिशानी नहीं होगे अगर यह timing 8 बजे का होता तो मैं आप से कहता कि आपके पास समय रहता है लेकिन यह timing 7 बजे का voting का time जो government ने किया है इसके हिसाब से आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं होगा और आपके लिए सिरदर्दियां बढ़ जाने वाली है इसलिए एक दिन पहले अगर यह सारी तैयारियां आप करवा के देख लेंगे तो दूसरे दिना आप बड़े ही निश्चिंत रहेंगे चार बातें होगे पांच मी बात जो सबसे महत्पोन है वो election के दिन की बात है election के दिन मोगपोड हो जाएगा सिलिंग हो जाएगी उनको बता दीजिए कि सारे certificate time to time तैयार करें अगर ना तैयार हों तो आप जाके या अपने assistant sector को जोनल को वहाँ बेज करके और वो certificate तैयार करवा लें उन certificate में किन किन चीजों का ख्याल रखना है या आपको मालम होना चाहिए मानलेजिए मोगपोल का certificate बनना है उसने दिखाया कि control unit में एक नमबर को पांच मत हमने डाले थे और फिर अगर वो कहीं बीवी पैट में से निकले हुई slip की संख्या हो कुछ भी लेकर अगर भूल से भी उसमें गड़बर पांच की जगे चार लिग दी तो समझ दीए सब कुछ बेकार हो जाएगा तो वो certificate मोगपोल का जो उनको तयार करना है उसमें control unit में बताय हुए मत और बीवी पैट में निकले हुई slip ये तोनों कॉलम एकदम perfectly मैच होने चाहिए और उनके उपर जो वहाँ agent हो उनकी signature micro observer हो तो micro observer की signature आपकी signature सब करके उसको complete कीजिए मोगपोल का certificate एक copy उनके पास रहनी चाहिए एक copy आपको ले जा करके अपने आगों के पास जमा करवानी है सुबह मोगपोल पूरा होने के बाद पहले दो गंटे में जब आप विजिट करेंगे यानि 9 बजे से पहले पहले आपको वहां पर जमा करवानी है यह आपकी जवाबदारी है तो इसके लिए आप दो भाग में बढ़ सकते हैं अगर मानिजी आपके पास दो center है बूत भले 11 लेकिन 2 center हो सकते हैं तो अगर 2 center आपके पास हैं तो आप एक जगे बहुतर जाएए गाड़ी को लेकर के भेज़ दीजे आपके असिस्टेंट को उसको वहां का काम सुख दीजे तो इस प्रकार से आपको यह तैयारी करने चाहिए उनको जो सूचना देनी है मद्दान के दिन हर दो घंटे पे आँकड़े आपको चाहिए क्योंकि आपको हर दो घंटे पे आँकड़े देना है लेकिन दो घंटे पे तो टीवी वाले चाहते हैं कि दो घंटे के आँकड़े में टीवी पे दिखा दो तो यह खास द्यान रखिए आपकी 9 बजे के आँखडी जो हैं वो आपको 8.40 पे ले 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 हैं 8.40 पे वो टोटल का बटन दबा करके और आखडी ले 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 हैं और वो आपको 8.40 पे ले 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 हैं पौने 9 या 8.50 तक आप अपने RO को दे दीजिए आरो के पास वो पहुंचेंगे आरो उस चीज को अप्लोड करेगा और जैसे अप्लोड करेगा तो मनिनगर में या एहमदावाद में या गुजराइत में या आप यूपी की किसी भी उसमें है या विहार में जहां भी आप आपका काम जहाँ है तो उस छेत्र में कितने परसेंट मदान है उसका कैलकुलेशन हो करके और टोटल मदान इतने परसेंट हुआ पहले दो घंटे में ऐसे प्रतीक दो घंटे भी ये काम करना है तो आपको ख्याल क्या रखना है कि जिन दो घंटे का आपको लेना है यानि 8.40 पे ले लिजिए, फिर 10.40 पे ले लिजिए, ऐसे, मतलब 20 मिनट पहले, जितने बज़े आपको आँकड़े देने हैं, उससे 20 मिनट पहले आपको आँक्ड़े लिजिए, कोई आपसे यह नहीं कह सकता है कि इसके आंकड़े आप जल्दी दो लेकिन पहले दो गंटे के आंकड़े के लिए 9 बजे के आंकड़े आपसे पहुंडे 9 बजे आपके ARO मांगेंगे और उस समय फिर आपको ऐसा रगता है 9 बजे देने थे अभी से आपको मांग रहे हैं लेकिन यही प्रक्रिया होती है इसलिए इस चीज को बरातर समझते हैं एक चीज जो आपको बहुत ध्यान देनी है अपने प्रिशाइडिंग आफिसर को यह चीज समझा दीजिए कि आप समय समय पे करते रहे तो 70 का और आपका मसीन इन दौनों के बटन के होती है 70 का दिखा रहा है कि टोटल 200 लोगों नों मत्दान किया तो मसीन भी 200 लोगों को बताए क्योंकि टोटल बटन आपको कभी भी दवा के देख सकते हैं उसको दस बार दवा हैं इस बार दवाएं उसके लिए छूट है इसलिए कोई परिसानी नहीं होती है तो उसको बीच-बीच में उनको चेक करते रहना चाहिए और साम को मैं आपको बड़ा ही सरन प्रकरिया बता रहा हूँ तो कि यह मैं करवाता रहता हूँ 70 गां में जो हिसाब करना होता है कि भाई इतने स्थी मद्दाता इतने पुरूस मद्दाता इनका टोटल इतना टोटल इतने मद्दाता थे इस पे और इसमें से इतनों ने मद्दान किया ये इतने percent हुआ है ये सारी चीजें दो जगे लिखी जाती है एक प्रिसाइडिंग ओ कोपी हैं आप उनके पास से कॉपी को अपने पास रखें और इन दोनों की एक कॉपी आप अपने पास ले لिजे और उन युद को अप ले करके एडवांस में ना को आपने आरू के एह और उनको इसके हिसाब से आप सारा हिसाफ आप टैली करवा सकते हैं, कि भाई, बूथ नंबर इस पे, इस केंदर पे इतना मद्दान हुआ, ये सतरगा का इसा भे, उसकी डायरी का इसा भे, दोनों की कॉफी आपके पास हैं, तो आप उनको टैली करवा सकते हैं, वो सारे टैली हो जाएंगे, जब वो आकर के हां सामान सब्मिट करेंगे, तो उससे पहले उनके आखड़े सारे तयार हो चुके होंगे, तो उनको आपको रिलीविंग सर्टिफिकेट देने में बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी, एक चीज और आप ख्याल रखिए, जो आपको अपने प्रतिक प्रतिक प्रिसाइडिंग ऑफि उनने का इसको आपको सील मारना चाहिए था, आपने सील नहीं मारी है, तो उस समय पे आप लाओ भी लिया, वहाँ सब व्यवस्ता होते हैं, गरम लाक पगरे कि लिया पटाक से सील मारा दे दिया, तो वो सारे चीजें लिकांगा उनको पैक कर दिया, और कई बार क्या होता अब सिक्का कहां से लाएं, वो कहां से लाएं, इसलिए उनको कहिए कि ये तीन चीजें सबसे लाश्ट में सम्मेट करें, इनको अपने पास बना के रखें, और जब सब कुछ के लिया हो जाए, फिर आप उस लाश्ट बैक को सबसे लाश्ट में सम्मेट करवाएं, इस ची बैटरी आपको बतलना आना चाहिए यह आपको ट्रेंग में सीख लेना चाहिए बड़ा सरल है आप और वीडियो देखेंगे तो उसमें यह भी बताया कि किस प्रकार से बड़े आराम से बैटरी निकल जाती है पीछे के से में और उस बैटरी में दो इचेद होते हैं उन दो बैट में कि इंची जोगा क्यार रखना है तो यह सारी चीजह आगर आपको मालम होनी तो आप बड़े अच्छे धंसे सिखापाएंगे एक जादा तर आपसे जो प्रस्न प्रशन पूचेंगे वो टेस्ट गोट के सनदर में हो सकते हैं टेंडर गोट के सनदर में हो सकते है चैलेंज बोट के संदर में हो सकते हैं या प्रॉक्सी बोट के संदर में हो सकते हैं तो थोड़ी सी बात मैं आपको बता दूँ कि कोई आर्मी ओपिसर जो नेफा वकेरे में कहीं सर्विस में हैं ऐसी जगे पे जहां से वोट नहीं कर सकते हैं तो वो किसी अपने व्यक्ति को इसका अधिकार देते हैं कि मेरी तरफ से जा करके आप मद्दान करके आ सकते हैं अब मान लिजे उनकी जगे पर मैं मद्दान करने आता हूँ तो मैंने अपना मत तो दिया हुआ है अब अपना मत जो मैंने दिया हुआ है उसके लिए मेरे लेट उंगली पे निसान होगा लेकिन अगर मैं फ्रॉक्सी मत देने आया हूँ तो चूंकि मैं अपना मतदान कर चुका हूँ और उसका भी मतदान मुझे करना है तो मेरी सेकेंड उंगली पे मतलब लेप्ट हेंड की सेकेंड उगली पे सेंटर मिडिल फिंगर जिसको कहते हैं उसके उपर उसका निसान किया जाएगा और उसके एंटरी की जाएगी आपके एरिया में जो भी प्रोक्सी मत दाता है अगर आर्मी के वो लोग हैं तो उसकी आपके पास एडवांस में जानकारी होगी कि आपके मतदान के अंदर पर ये ये प्रोक्सी मत दाता है इंकी जगे पर कोई मत देने के लिए आ सकता है वो लिश्ट आपके पास होगा उसके अलावा कोई अगर कोई परकार का डेटर लेकर आता है तो आपको मतदान नहीं करने देना है यह हुआ प्रोक्सी दूसरा था चैलेंज मत कई बार क्या है अब तो फोटो वाला सब कुछ आ गया इसलिए कोई दिकत नहीं है लेकिन फिर भी ये प्रक्रिया भी चालू है कोई व्यक्ति आता है वो कहता है कि मैं रमेश हूँ और बैठा हुआ जो एजेंट है वो कहता है ये तो रमेश नहीं ये जूट बोल रहा है तो उससे आप पैसे लेंगे जो एजेंट है दो रुपए उससे लेने है उसको रसीत देनी है लेकिन अगर वो गलत निकलता है जिन्ट की बास से निकलता है तो उसको पुलिस में देंगे इसको चेलेंज मत कहा जाता है तीसरा है टेंडर मत ये भी प्रक्रिया अगर साउधान है आपका पॉलिंग ओपिसर वन तो ये प्रक्रिया नहीं आनी चाहिए किया होता है कि किसी और की जिगहें पर कोई दूसरा मत देके चला गया और उसके बाद वह व्यक्ति खोड़ा करके खड़ा हो जाता है कि नहीं ये व्यक्ति तो मैं हूँ और अपना ID बगएर सब कुछ वो अप्रूब करता है तो ऐसी स्थिति में आप उसको नहीं कह सकते कि आप मत नहीं डालेंगे या ये भी नहीं आप कह सकते कि आपका मत कोई और दे गया देगे आप उसको बताएंगे भी आपका मत कोई और दे गया तो उसका तो अधिकार जाता नहीं कर सकता ना उसका अधिकार तो है न मत देने का तो ऐसी स्थिती में आपको 10 बैलेट पेपर का एक वो दिया गया होगा उस बैलेट पेपर पे वो मसीन से मत दान नहीं कर पाए वो बैलेट पेपर लेके जाएगा और उसको हम बोलते हैं टेंडर मत इसको बोला जाता है टेंडर मत और टेस्ट वोट वो प्रक्रिया है जब कोई वेक्ति ये कहता है कि मैंने मत तो किसी और को दिया था सिलिप किसी और के नाम के निकली है इस कंडिशन में जब वो आपसे ये कहता है कि नहीं मुझे दुबारा वोट देना है मुझे दुबारा इस चीज को देखना है तो आप उससे ये कहेंगे कि भी आप बिल्कुल कर सकते हो लेकिन उसके पास एक फॉमा भरवाएंगे कि अगर आपकी बात गनत निकली तो आपको 6 मेने की कैद होगी और आपके जुर्माना भी होगा ये दोनों चीज़ें आपके लिए बाहर राह देख रहे हैं अगर वो फिर भी इसके लिए तैयार होता है तो एक, दो, तीन, चार जितने बार वो चाहे अलग-अलग लोगों को भी मत दे करके वो टेस्ट वोट के तौर पे जरूरी नहीं कि वो एक ही वोट डालेगा वो एक, दो, तीन, चार वोट डालके वो इस चीज़ को चेक कर सकता है और जितने वोट ये टेस्ट वोट के रूप में डाले जाएंगे वो वोट आप उनके एंट्री करेंगे अगर आपको अच्छा लग रहा है अगर इससे आपको लाव हो रहा है तो अपने मित्रों के साथ इसको अबस्चे शेयर करें और जितना ज़्यादा लोग इसका लाव ले पाएंगे उनको इसका लाव दिलवाईए धन्यवाद मैं हो डोक्टर हरी निवास और अगर आपको समय मिले तो मेरा चैनल है संस्कृत साहिति एवं संस्कृति उस पे वालमी की रामाण है उस पे महा भारत है बहुत कुछ उस पे ऐसा है जो आपके लिए बहुत अच्छा है काली दास है पूरे उनका भी ज्यान शाकुंतल है बहुत सारी चीज़े हैं आप उनका आनंद ले सकते हैं वहाँ चानक के नीतिये वहाँ वीदुर नीतिये बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो आपके जीवन के लिए बड़ी ही उप्योगी हैं तो उनका भी आनंद लिजे देवाँ